आज हम बनाएंगे आइस्क्रीम जो बच्चे और बड़े सब का फैबरेट है वैनिल आइस्क्रीम तो घर पे बहुत अच्छी से बन जाता है बड़े बड़े आइस्क्रीम पारलर से भी घर में बहुत अच्छी से बन जाएगा आपर रेसिपी को पूरा देखेगा और ऐसे बहुत बड़ी आईस्क्रीम तो अच्छा लगे आक प्रशक्रीम प्रेस कर दिजिए और निया है चैनल पर प्रिस सब्सक्राइब करके बैल ऐकम को प्रेस कर दिजिएगा अभी मैंने एक बाल ले लेले लिया बाल में एक काप मैंने फ्रेश घी रिश उपिंग ले ले लि से देखिए अभी फॉर्म हो गया है अभी यह पर हाफ कप मैंने कॉंडेस्ट में डाल दिया यह कॉंडेस्ट मिल की रेसिपी मेरे चैनल पर है आप मैं आई बोटन में लिंक दे दूंगे प्लीज अब चेक कर लिजिएगा अभी पूरे चीज को फिर से मिला लेंगे और हाफ ती स्पून वेनिल एसे डाल दिया डालकर फियर से वह भी अब यह जाए अभी इस क्रीम को हम लोग दो पर्षाण में डिवाइड कर लेंगे एक portion को थोड़ा side करके रखके एक half portion में 7-8 drops red color डाल देंगे red color डालने से क्या होता है white color के साथ red color मिलने से pink बन जाता है तो हम लोग थोड़ा colorful ice cream बनाएंगे तो बच्चे को बहुत ज़्यादा प्रसंद आता है अब हम लोग थोड़ा सा white और थोड़ा सा pink color डालेंगे इसमें कोई shapes और यह की जरुरत नहीं है जालते जाएंगे तो अच्छे सा last में एकदम बढ़िया सा थोड़ा सा colorful ice cream बन जाएगा तो ऐसे डालते हुए है कि कितना अच्छा लग रहा है देखने में तो मेरा सारा चीज डालके मैंने ऐसे एक प्रसे रेपिंग प्रसे धब के 8-10 hours के लिए रेफ्रिजरेटर में डाल देंगे रख दिया था और उसके बाद देखिए कितना मज़ेदार ice cream तयार हो गया हम लोग एक बॉल में अभी सब कर देंगे तो अभी थोड़ा बहुत ज़्यादा ठंडा है इसलिए थोड़ा सा हड़े थोड़ा सा मैल्ट होने दीजिए तो उसके बाद यह ice cream की मज़ा उठाई है तो दोस्तों रेसिपी अच्छा लगा तो प थैंक यू वरी मुच पो वाची बाइबाइ